नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल वी आर स्टॉक्स में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल को दोबारा ना भूलना ताकि कोई अपडेट मिस ना हो सके। तो दोस्तों दिन का लास्ट वीडियो होने वाला है, आज मैं बात करने वाला दो पेनी स्टॉक के बारे में, और जो भी आज वीडियोस बनाए सभी लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे या फिर आप आई बटन में चेकआउट कर लेना। ठीक, काफ़ी अच्छा वीडियोस बनाए और एक ये लास्ट वीडियो है जिस पर आज मैं बात करने वाला हूँ दो पेनी स्टॉक के बारे में, और इसमें आप जानने का प्रयास करेंगे द साइकोलॉजी ऑफ ऑपरेटर, कि ऑपरेटर कैसे आपके साथ खेलता है, दिमाग से खेलता है और आपके पैसों से खेलता है। ठीक है, जो बात मैंने आपको बहुत पहले बोली थी कि ऑपरेटर एक ही दिन में बाय भी करता है, सेल भी करता है, आज उसका रियल प्रूफ आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इन दोनों पेनी स्टॉक में लगातार आपको लोग क्वेश्चन पूछते रहते हो, सर ये स्टॉक के ऊपर वीडियो बनाओ, तो मैंने सोचा कि दोनों स्टॉक के ऊपर अपना व्यू दे देता हूँ। और ये व्यू नहीं है, बस एक इन्फॉर्मेशन देनी है कि कैसे bulk deal को पढ़ा जाता है। ठीक है, जो ब्लॉक डील होती है या जो bulk deal होती है इंटरडे में, एनएससी बीएसई में, पेनी स्टॉक में खासकर कैसे उसको रीड किया जाता है और कैसे ये मैनिपुलेट करते हैं आपके दिमाग से। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ रियल, तो देखो, समझो और सीखो कि कैसे मैं भी इसको इम्प्लीमेंट करता हूँ। और जो आपको टी बार वाला पैटर्न बताया ना, वो बहुत ज़बरदस्त पैटर्न है। मैंने आपको दो चीज़ें बोली है, या तो टेक्निकल्स को फॉलो कर लो या फंडे को फॉलो कर लो। और फंडे का मतलब जो हम डिलीवरी परसेंटेज चेक करते हैं वो एक तरह का फंडामेंटल एनालिसिस में आता है, क्योंकि बाहर है। ठीक है, चार्ट में कुछ नहीं आ नजर आ रहा हमें। ठीक है, और जो bulk deal होती है वो भी बाहर है। ठीक है, आप उसको सिर्फ एनएससी बीएसई की वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो, ना कि टेक्निकल्स चार्ट में देख सकते हो, राइट। तो इसलिए मैं कहता हूँ चीज़ों को समझा करो। अब समझो उसको, मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखो, तो मैं बात करने वाला हूँ बायोजेन के बारे में और आपके इस स्टॉक के बारे में, mps infotechnics, जिसको विशेष इन्फो बोला जाता है एनएससी में। ठीक है, दोनों स्टॉक अपर सर्किट में है और इसके ऊपर हम बात करेंगे दोनों स्टॉक के ऊपर। अपना व्यू कुछ नहीं है मेरा भाई, एक bulk deal हुई है दोनों में, उसमें हम कैसे एनालिसिस कर सकते हैं वो आपको बताने वाला हूँ, मैं कैसे करता हूँ वो आपको बता रहा हूँ। तो ठीक है, तो ये स्टॉक एज करके वेबसाइट है या फिर एनएससी की वेबसाइट है, वहाँ जाके भी आप चेकआउट कर सकते हो, डेटा आपको मिल जाएगा कि कैसे bulk deal देखी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब यहाँ से देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकता है भाई, बता रहा हूँ आपको मैं। ठीक है, चौदह मार्च को देख लेते हैं पहले। ठीक है, चौदह मार्च में आप देखो, आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, एक सेकेंड है। तो मैंने ये स्क्रीनशॉट कट कर लिया है वेबसाइट से। ठीक है, ग्यारह मार्च का डेटा है, ये पुराना डेटा है। ठीक है, पुराने डेटा को देख के हम एनालिसिस कर रहे हैं, सीखो। तो आपको याद होगा मैंने एक वीडियो बनाया था पेनी स्टॉक के ऊपर, मैंने आपके साथ शेयर भी कर रखा है एक टी बार पैटर्न, आपको अगर याद होगा टी बार पैटर्न कि कैसे टी बार पैटर्न बनता है, ऑपरेटर कैसे खेलता है। ठीक है, आप ये देखो कि आपको इससे क्या सीखने को मिलेगा। और ये ध्यान रखना, ये पैटर्न जब भी बनता है बहुत ज़बरदस्त बनता है, ये आपको एक मौका देता है स्टॉक से प्रॉफिट बुकिंग करने का, बताता है कि मैं यहाँ पर ये कर रहा हूँ। ठीक है, और यही चीज़ आप अगर फंडामेंटल एनालिसिस में चेक करोगे तो वही निकल के आती है, मतलब जो उसकी डिलीवरी परसेंटेज होती है, bulk deal होती है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जैसे मैंने आपको बहुत पहले बोला था कि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं, जैसे देखो ये टॉप गेन, टॉप गेन करके एक कंपनी है, एक अल्फा लियोन करके भी है, उसका भी अभी आपको एग्जाम्पल दिखाऊंगा। ठीक है, तो इसने क्या किया, बायोजेन में बाय करे शेयर, देखो बॉट सेम डेट में ये मार्च ग्यारह हज़ार बाईस में एक लाख सत्तर हज़ार शेयर बाय करे और साथ में उसने सेल किए, सोल्ड करे कितने शेयर, देखो सैंतीस, I think सैंतीस लाख शेयर उन्होंने सेल करे एक रुपये तिरपन पैसे के भाव में। तो समझ आ गया। तो ये लोग बाय भी करते हैं और सेल भी करते हैं, ठीक है। इनका कॉन्सेप्ट क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ये लोग कैसे करते हैं, साइकोलॉजी इसे प्ले करते हैं। ये मैंने आपको एक तरीका बताया था कि जो व्यक्ति अगर स्टॉक को मान के चलो सत्तर पैसे में उसने बाई किया, ठीक है, वो क्या करेगा, वो एक पच्चीस में स्टॉक को बेचेगा और साथ में उसी दिन कुछ क्वांटिटी बाय कर लेगा। होता क्या है मैं आपको बताता हूँ पेनी स्टॉक में होता क्या है। खासकर पेनी स्टॉक में अगर आपने हज़ार, जो मैंने ऑब्जर्व किया है, आप पता नहीं आप लोग ऑब्जर्व करते नहीं करते हो, अगर आपने पाँच लाख शेयर्स आपको वहाँ दिख रहे हैं ना वॉल्यूम, पाँच लाख शेयर का वॉल्यूम आया है, तो पाँच लाख शेयर का वॉल्यूम नहीं होता है, वो फेक होता है। ये लोग फेक बिड प्लेस करते हैं। पाँच लाख की जगह वहाँ पर सिर्फ पचास हज़ार शेयर ही ट्रेड हुए होते हैं इंटरडे में। आप जाके खुद चेकआउट करना, आप खुद जाके चेकआउट करना, मैंने खुद ऑब्जर्व किया है भाई, जब बाय की तरफ ही मात्र पचास साठ हज़ार शेयर्स ही पड़े हुए हैं तो कैसे मिलियंस का वॉल्यूम आ जाता है इन स्टॉक्स में, मुझे समझ नहीं आता भाई। अगर आपको समझ आता नीचे कमेंट कर सकती हो, ठीक है। तो ये चीज़ होती है, ये लोग करते क्या है, बाय भी करते सेल भी करते, ये अपनी पोजीशन हल्की करते हैं। और हल्की करने का तरीका यही है, क्योंकि आपको बताया जाता है कि देखो हम तो अपर सर्किट में क्लोज हो रहे हैं, क्योंकि ये जो लोग देखो सेल से इंपैक्ट पड़ता है, डेफिनेटली पड़ता है, क्योंकि भैया सेल से इंपैक्ट पड़ेगा, लेकिन ये दोबारा से स्टॉक को बाय कर लेते हैं सेम प्राइस में, ताकि कुछ क्वांटिटी बच जाए और स्टॉक दोबारा अपर सर्किट में क्लोज हो जाए। आप खुद जाके चेकआउट करो, इसमें भी टी बार बना होगा ग्यारह मार्च को, आपको दिखा देता हूँ। अब देखो ग्यारह मार्च की जो कैंडल थी, ये कैंडल है बायोजेन की, ठीक है। अब आप बोलो, आप लोग मुझे बोलोगे सर ये लोग ऐसा क्यों करते हैं? अरे भाई ये लोग इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि ये स्टॉक इन्होंने, मैं आपको बता देता हूँ, बायोजेन मैंने खुद आपको उन्नीस पैसे में सजेस्ट किया था बहुत पहले, बहुत पहले का मतलब अभी नहीं बात कर रहा हूँ, इधर इधर सजेस्ट किया था, इधर ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल पहले इधर, ठीक है, जब इसके बारे में कोई बात नहीं करता था, राइट। और आप खुद सोचो, अगर आपको ये स्टॉक अभी दिख रहा है, अब मुझे नहीं पता आप बहुत ले, लेट लतीफ हो या तो भैया, ठीक है, आप सिर्फ पेनी स्टॉक में जब रिटर्न बन रही है, बनते हुए देख रहे हो तब आ रहे हो, तो आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हो। तो ये लोगों ने जो पेनी स्टॉक बाय किया होगा ना, जिसकी मैं टॉप गेन की बात कर रहा हूँ भाई, इसने यहाँ बाय किया होगा, यहाँ बाय किया होगा, इसने हज़ार क्वांटिटी बाय नहीं करी, उसने सच में लाखों करोड़ों शेयर्स बाय किए होंगे। तो लाखों करोड़ों शेयर्स अगर बाय करेंगे तो उसको निकलना तो पड़ेगा, वो निकलने के लिए भैया प्राइस को ऊपर तो लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि देखो जब तक ऊपर ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये अपने शेयर को बेच नहीं सकता भैया, उसके सामने बायर्स तो चाहिए। अगर सेल करेगा सैंतीस लाख शेयर्स, तो ये बायर्स के लिए एक तरीका बनाते हैं। तरीका क्या करते हैं, ये स्टॉक को जब भी देखो ये नीचे लेके आते हैं, यहाँ पर अपना माल हल्का करते हैं, फिर थोड़ा माल यहाँ पर भी हल्का करते हैं, हर लेवल में हल्का करते हैं। और ये देखो, और एक बार ध्यान रख लेना, ये जो बंदे हैं ना, इनको भी खुद नहीं पता है, समझो बात को। देखो ये कितने दिमाग वाले बंदे हैं, ये इनको खुद नहीं पता है कि स्टॉक का प्राइस कहाँ तक जा सकता है। जैसे मैं देखो जैसे मैं आपको खुद बोलता हूँ कि मुझे खुद ही नहीं पता कि पेन स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, मतलब पता तो है, लेकिन अगर आपका पैसा हंड्रेड परसेंट का रिटर्न आपको दे दे तो आप एग्जिट कर दो। लेकिन अभी अभी मेरे दिमाग में एक छोटा सा आइडिया आया है। देखो मैंने अभी ऑब्जर्व क्या किया, ये जो रिटर्न आपको दिख रही है यहाँ पर, देखो ये जो इन्होंने काम किया, कांड किया है, तो गेम समझो अब गेम क्या होता है। देखो अब मान के चलो कि इन्होंने सेल किए, कितने शेयर सेल किए यहाँ पर, ये सैंतीस लाख शेयर सेल करे, प्रॉफिट पैसा बन गया, और इन्होंने इतने शेयर बाय कर लिए। अब इन्होंने दो रीजन होंगे इनके बाय करने के। अब जो मुझे समझ आ रहा है इनकी साइकोलॉजी, पहला रीजन समझो, मान के चलो अगर स्टॉक ऊपर चले जाता है, जैसे मैं आपको बोलता ही हूँ हमेशा, जैसे स्टॉक अगर यहाँ से ऊपर चले जाता है एक रुपये सत्तर से तीन रुपये हो जाता है, तो यहाँ पर इनसे रिग्रेट की फीलिंग नहीं जाएगी, मतलब इनको रिग्रेट की फीलिंग नहीं आने वाली। क्यों? क्योंकि भाई उन्होंने, उनके पास दो लाख शेयर पड़े हुए हैं। समझ आ गया पहला गेम, पहला गेम। और दूसरा गेम, दूसरा गेम समझो, मान के चलो अगर ये स्टॉक गलती से यहाँ से यूटर्न लेके नीचे गिर जाता है तो इनके पास एवरेज करने के लिए पैसा है, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने सैंतीस लाख शेयर बेच दिए। तो देखो भाई जो बात मैं बोलता हूँ ये भी वही चीज़ें फॉलो कर, फॉलो करते हैं, मतलब हर वेगड़ा व्यक्ति यही काम करता है, ठीक है। वो भी अपने आप को सेव करता है पहले, और आप लोग सेव नहीं करते। सैंतीस लाख शेयर यहाँ पर से प्रॉफिट बुक करा, यहाँ पर इतने शेयर्स ने बाय कर लिए, अब ऊपर अगर जाता है तो रिग्रेट की फीलिंग नहीं होगी, पैसा यहाँ से बन जाएगा, तो भी दो लाख शेयर्स है, ठीक है। और अगर नीचे गिरता है तो सैंतीस लाख शेयर यहाँ पर पहले है ना, इस सैंतीस लाख शेयर्स को कैश आ गया, दोबारा बाय कर लेगा सस्ते में, क्योंकि प्राइस सस्ता मिल रहा है। अब जो प्राइस डेढ़ रुपए था अब एक रुपए मिल रहा है। दिमाग दिमाग दिमाग, ठीक है। तो ये असली गेम ये करते हैं ये लोग, ठीक है। और दूसरा जो शेयर आपको दिखाया था कौन सा है, जिसमें सेम यही किया है, तो आप लोग देख सकते हो जो mps infotechnics है, इसमें भी सेम काम किया गया है top gain finance private limited के द्वारा। देखो अड़तीस I think तीन करोड़ शेयर्स इन्होंने बेचे हैं यहाँ पर एक रुपये चौदह पैसे के भाव में, ठीक है। और बाय करे है तीन लाख सतासी हज़ार शेयर्स एक रुपये सात पैसे के भाव में। समझ आ गया गेम प्लान। बेचा है पहले, देखो पहले बेचा है, उसको लोअर सर्किट में लेके आए, बेचने की लो, जब बेचोगे तो शेयर तो डेफिनेटली लोअर सर्किट में आएगा भाई। उसके बाद उन्होंने बाय भी कर लिए तीन लाख शेयर सेम प्राइस में नहीं, नीचे के प्राइस में, और अभी जो भाव चल रहा है एक रुपये पच्चीस पैसे चल रहा है। तो देखो डबल गेम, यहाँ से आपका पैसा मल्टीप्लाई भी हो गया, रिग्रेट की फीलिंग भी नहीं आई कि भैया प्राइस ऊपर नीचे जाएगा नीचे जाएगा पता नहीं, तो प्राइस ऊपर भाग गया तो पैसा यहाँ से बच जाएगा इस शेयर से, ठीक है। और अगर, अगर नीचे आ जाता है तो ये जो तीन करोड़ शेयर बेचे हैं और यहाँ पर मात्र देख लो कितना शेयर बाय करे उन्होंने, तीन करोड़ शेयर्स का वन परसेंट बाय किया यहाँ पर वन परसेंट, और नाइन्टी नाइन परसेंट कैपिटल बचा के रखी है, ताकि अगर नीचे गिरता है स्टॉक तो हम नीचे एवरेज करेंगे। क्योंकि ध्यान रखना जो स्टॉक नीचे की तरफ जाता है ना वो ऊपर भी जाता है, वो कम से कम फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट करके जाता है। तो ये स्टॉक कम से कम अगर पचास परसेंट टूट जाएगा इस भाव से, अगर इस, इस प्राइस से, तो ये स्टॉक को दोबारा बाय करेंगे, क्योंकि इनके पास बैकअप नहीं है, इनके पास बैकअप नहीं है। इन्होंने मनी मैनेजमेंट को बहुत तरीके से समझ लिया है, ठीक है। इनको पता है कि हर स्टॉक की जो मूवमेंट होती है चालीस पचास परसेंट तो आराम से लेके जाता है, बस आपके पास कैपिटल होना चाहिए, मनी मैनेजमेंट की स्किल होना चाहिए। तो देखो यहाँ इन्होंने बेचा और इन्होंने यहाँ पर बाय किया, समझ आ गया क्या गेम प्लान है? तो ये गेम करते हैं, तो आपको भी यही गेम करना है अगर आपको पेनी स्टॉक से पैसा कमाना है तो भाई, ठीक है। सोल्ड भी कराया, बाय भी किया, और बाय के बाद ऊपर चले गया, उसको स्क्वायर अप कर देंगे बाद में, और दोबारा अगर स्टॉक नीचे गिरता है, मान के चलो अगर गिरता है नीचे, तो पैसा पड़ा हुआ है रिजर्व में, क्योंकि उन्होंने वहाँ पर बहुत सारे शेयर्स बेचे थे, समझ गए। अब उन्होंने एक चौदह में इसको बेचा, तो भाई अगर ये स्टॉक इनको सत्तर पैसे मिलता है तो भैया जो बेचा है ना उसके डबल क्वांटिटी बाय कर सकते हैं सत्तर पैसे में, जितने शेयर्स उन्होंने बेचे, साढ़े तीन की जगह साढ़े छः करोड़ शेयर बाय कर सकते हैं। और मान के चलो अगर उन्होंने बाय भी कर लिया ना, तो ये इनकी जो एवरेजिंग रहेगी वो रहेगी नब्बे पैसे, और स्टॉक अगर दोबारा एक दस तक जाता है तो ये बीस पैसे का प्रॉफिट से एग्जिट कर देंगे, और बीस पैसे का प्रॉफिट बहुत है भाई, कैलकुलेट कर लो, बहुत प्रॉफिट होता है, बीस परसेंट का रिटर्न होता है PENNY STOCKS में। समझ आ गया? तो भाई जो बातें आपको बताता हूँ ना कि ये चीज़ करते हैं तो आपके सामने प्रूफ भी है, अब देख लो, ये बाय भी करते हैं सेल भी करते हैं, लेकिन प्रॉपर मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं, लेकिन हम लोग नहीं करते, ठीक है। इनको अगर सेल भी करना है तो भैया बाय भी करेंगे, लेकिन मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए। तो ये आपके सामने है रियल एग्जाम्पल कि कैसे काम करते हैं, ठीक है। बाद में बोला बताया नहीं, तो आपके सामने है भाई। बाकी इस वीडियो को समाप्त करता हूँ, और अगर कुछ पूछना तो नीचे कमेंट कर देना कि कैसे करते कैसे नहीं करते, नहीं समझ आया तो वीडियो को दोबारा देखना, समझ आ जाएगा, ठीक है। और बाकी दोनों स्टॉक के ऊपर मेरा व्यू क्या बताऊँ, अगर व्यू चाहिए नीचे कमेंट कर देना। बाकी ये चीज़ आपको मैंने बता दी है, तो पेनी स्टॉक में आप भी यह तरीका अप्लाई करो, ठीक है। उनको छोड़ो, वो लोग क्या कर रहे हैं, आप अपना देखो, आपको ये तरीका अप्लाई करना है। अगर आप बाय कर रहे हो स्टॉक को, ठीक है, तो आप सेल भी करके चलो, ठीक है। इससे होता क्या है बता दिया मैंने आपको, जो तरीका था, रिग्रेट की फीलिंग नहीं आनी चाहिए, और अगर नीचे गिरता तो एवरेजिंग करने के लिए पैसा चाहिए। तो देख लो ये बंदे यही फॉलो करते हैं बड़े प्लेयर्स, तो जब ये बंदे ये फॉलो कर रहे हैं तो मैं ना, मैं क्यों ना करूँ, हमें भी करना चाहिए फिर, ठीक है। वीडियो को समाप्त करता हूँ, बाकी मिलते हैं आपको अपने अगले।